मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे आने वाली नए वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए हेलो फ्रेंड्स मेरे चैनल घर का स्वाद में आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है आज हम बहुत ही टेस्टी और पांच मिनट में बनने वाला नाश्ता बनाएंगे आज हम बनाएंगे आलू के लच्छा पैनकेक और फटा फट से बनने वाली रेसिपी है आप इसे हेल्धी रेसिपी भी कह सकते हैं बहुत एक कम समान का इसमें यूज होता है और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तयार होते हैं तो इसे बनाने के लिए हमें चाहिए दो मीडियम साइज के कच्चे आलू मीडियम साइज की एक गाजर छोटा सा टुकड़ा अद्रक का दो चम्मच दही आधा कप गिहूंका आटा आधा चम्मच लाल मिर्ज का पाउडर एक चोथाई चम्मच गरम मसाला थोड़ा सा बारिक कटा हुवा हरा धनिया और नमक स्वात की एनुसार तो यहाँ पर सबसे पहले हमने लिए हैं दो मीडियम साइज के कच्चे आलू एक मीडियम साइज की गाजर और आप देख सकते हैं छोटा सा टुकड़ा अद्रक का है तो इन तीनों ही चीजों को हमें कद्दू कस करना है तो सबसे पहले हम आलू को कद्दू कस कर लेंगे साथ में ही अद्रक को भी कसेंगे और यह जो गाजर है इसे भी हम कद्दू कस कर लेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी चीजों को हमने कद्दू कस कर लिया है यानि कस लिया है तो अच्छे से हाथों से एक साथ सभी चीजों को मिला देंगे और अब हम इसमें एट करेंगे बारिक कटा हुआ हरा धनिया स्वात के अनुसार नमक थोड़ा सा लाल मिर्श का पाउडर थोड़ा सा गरम मसाला तो बस इतनी ही मसाले इसमें हम एट करेंगे बहुत ज़्यादा मसालों का हम यूज नहीं करेंगे हाँ पर आप चाहें तो थोड़ा सा कुटी हुई काली मिर्श का पाउडर इसमें एट कर सकते हैं और दो चम्मच के लगबग इसमें हम यूज करेंगे दही जिससे कि इसमें टेस्ट अच्छा आएगा पर यदि आपके पास दही नहीं है तो आधे नीबू के रसका यूज कर लें तो अब हम सारी चीजों को एक साथ अच्छे से मिलाएंगे जब सारी चीजें अच्छे से मि मिलाएं तो कि बहुत जादा आटे का यूज नहीं करेंगे जितने आटे से अच्छे से बाइंडिंग हो जाए उतना ही आटा इसमें मैट करेंगे तो अभी जो है दो छोटे चम्मच इसमें आटा और पढ़ेगा अच्छे से मिला देंगे अब यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरीके से हमने पैन केक का बैटर बना कर तयार किया है बिल्कुल उसी तरह बना रहा है जिस तरह पकोड़ों का बनाते हैं बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाना है तो अब जो यह मिशन है पैन केक का बनकर तयार है तो फटा फट से बना लेते हैं यहां पर पैन में हमने टेल डाल लिया है टीन चार चोटे चमच तब तेल को अच्छे हम गरम होने देंगे और जैसे ही यह यह बना केक का बनाया है एक बड़े चमच की करीब हाथों में लेंगे और इसे हाथों से फैलाएंगे छोटे-छोटे से पैनकेक बनाएंगे आप चाहें तो चम्मस से लेकर भी फैला सकते हैं या फिर इस तरह हाथों से फैला लें अब हमें गैस का फ्लेम लो कर देना है और बस दीमी-धीमी आजपह ने से खेंगे और जैसे ही नीचे पकें तब ही हम इने पलटेंगे अब गैस का फ्लेम हम मीडियम कर देंगे और अच्छे से प्रेश करते हुए दोनों साइट से तब तक सेखना है जब तक कि अच्छे सह यह क्रिस्पी ना हो जाएं हलके से ब्राउन हो जाएं तो अभी जो पैंकेक का बैटर है और बचा है जिससे कि इतने ही पैंकेक बनकर और तयार होंगे तो बस यह जो पैंकेक है आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से सिख चुके हैं प्लेट पर इन्हें निकाल देंगे और बाकी पैंकेक भी इसी तरह बना कर तयार करेंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं सभी पैंकेक हमने बना कर तयार कर लिये हैं और कलर भी आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा आया है बहुत ही जादा क्रिस्पी बने हैं तोड़कर आप देख सकते हैं अंदर का जो आलू है और जो हमने इसमें गाजा रैट की है अच्छ कर सकते हैं यदि आपके पास गाजा नहीं है तो आलू के साथ आप प्याज का यूज कर ले या कोई और भी वेजिटेबल आप इसमें एड़ कर सकते हैं तो यदि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले